नमस्कार मेरा नाम बिरिश दिवेदी है आप देख रहें लाइव ब्लॉग इलहाबाद हाइकोट ने नाबालिक रेप पीड़ता का गर्वपात कराने की मांग से जुड़ी याचका पर सुनवाई की हाइकोट ने कहा योन उत्पीड़न की शिकार लड़की को उस बच्चे क को जन्म देने के लिए बाद नहीं किया जा सकता जो बच्चा योन उत्पीड़न करने वाले व्यक्ति का है दरासर 12 साल की रेप पीड़ता ने अपने 25 सप्ता के गर्व को समाप्त करने की मांग करते हुए याचका दाखिल की जस्टिस महेश्चंदत रिपाठी और जस्ट अधिकार करना होगा पीड़ता को अपने शरीर की स्थिती का निर्ड़े लेने का पूरा अधिकार है रेप पीड़ता ने अपनी मां के जरीए हाई कोट का रुप किया याचका में कहा गया कि पडोसी ने उसकी बेटी का कई बार रेप किया और योन उत्पिरन किया लेकिन आनमा ने आरोपी के खिलाफ रेप और पॉक्सो एक्ट के तहट एफाई यार दर्ज कराई 16 जून 2023 को पीड़ता की मेडिकल जाच कराई गई तो 23 सप्ता के गर्व का पता चला 27 जून को मामले को मेडिकल बोर्ड के समक्ष रखा गया तो ये राय दी गई की गर्वावस्त को समाप्त करने का समय 20 सप्ता से अधिक लेकिन 24 सप्ता से अधिक नहीं होनी चाहिए वो भी केवल विशेस परिस्तितियों में गर्वपात की अनुमती दी जा सकती है ये देखा जाएगा कि महिला के जीवन या शारिरिक स्वास्त को कोई गंबीर नुकसान तो नहीं होगा कोट ने आगे कहा कि लड़की नाबालिक है उसका रेप और योन उत्पिरन हुआ है ये मामला मेडिकल टर्मिनेशन और प्रेगनेंसी एक्ट के तहट स्पेशल केटिगरी में आएगा कोट ने मामले की समवेदन शीलता को देखते हुए मानुवे अधार पर अलीगड मुस्लिम विश्विद्याले के कुलपती को आदेश दिया की जवाहललाल मेडिकल कॉलेज अलीगड के प्रसूती एवनस्तिरी रोग विभाग के पांच चिक्रिकों की टीम गठित की जाए कोट ने एनस्थीसिया और रेडियो डायोगनोसिस विवाग को ग्यारा जुलाई को पीड़ता की जाँच करने और बारा जुलाई को मेडिकल रिपोर्ट कोट में पेश करने का निर्देश दिया इसी तरह की कानून से जुड़ी खबरे देखने के लिए लाइब लॉग को शुक्रिया